Welcome to online और Offline Gyan channel. My name is Gaurav. दोस्तों, आज जो मैं जॉब की अपॉर्चुनिटी लेकर आया हूँ ये सिर्फ महिलाओं के लिए लेकर आया हूँ। Mahila Supervisor की नौकरी निकली है तो महिलाओं को बहुत ज़्यादा परेशानी हो रही थी, सर ये जो सुपरवाइज़र की नौकरी निकली है इसके लिए अदर स्टेट की महिलाएं अप्लाई कर सकती हैं या नहीं कर सकती। तो इस वीडियो में मैं आपको कंप्लीट इन्फॉर्मेशन दूंगा। मैंने जो है इनके डिपार्टमेंट से थोड़ा कंफर्मेशन लिया है कि इसको अदर स्टेट से कर सकते हैं या नहीं कर सकते। तो बढ़ते हैं फुल डिटेल्स की ओर। सबसे पहले अगर आप हमारे चैनल से अभी तक नहीं जुड़े, अगर आप हमारे चैनल पर फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हैं तो आप चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और राइट हैंड पे जो बेल आइकन पे इस पर क्लिक करके आप चैनल से जुड़ सकते हैं, ताकि आपको जो है हम लेटेस्ट इन्फॉर्मेशन रेगुलरली शेयर कर सकें और आपको वो इन्फॉर्मेशन मिल सके। आगे बढ़ते हैं तो इंपॉर्टेंट डेट की बात करेंगे तो दो पाँच दो हज़ार अठारह तक आप इसका ऑनलाइन फॉर्म फिल कर सकते हैं। लोकेशन की बात करें तो लोकेशन इसकी राजस्थान रहेगी। अब बात करते हैं कि अदर स्टेट के कैंडिडेट्स अप्लाई कर सकते हैं या नहीं। दोस्तों नहीं कर सकते अदर स्टेट के कैंडिडेट्स अप्लाई। मैंने डिपार्टमेंट से कंफर्म किया, उन्होंने जो इन्फॉर्मेशन मुझे दी मैं वही आपको इन्फॉर्मेशन दे रहा हूँ। मैं चाहता तो आपके लिए दो हफ्ता पहले भी वीडियो बना देता, इसका नोटिफिकेशन तेरह तारीख को आ गया था, लेकिन मैंने मैंने जो है डिपार्टमेंट से पूरा जुड़ने की कोशिश करी। जब तक मैं इन्फॉर्मेशन नहीं निकालूंगा तब तक मैं वीडियो नहीं बनाकर लेकर आऊँगा आपके लिए, इसलिए मैंने प्रॉपर इन्फॉर्मेशन निकाली और आपको प्रॉपर इन्फॉर्मेशन यहाँ पर दी है। लोकेशन मैंने आपको बता दी है। फी स्ट्रक्चर यहाँ पर जनरल के लिए चार सौ पचास रुपये और ओबीसी के लिए यहाँ पर जो है तीन सौ पचास रुपये, राजस्थान के ओबीसी। और जो है आप कैंडिडेट सोचेंगे सर राजस्थान के अदर स्टेट के कैंडिडेट भी अप्लाई कर सकते हैं, इसका मतलब दोस्तों नहीं कर सकते, डिपार्टमेंट ने सीधा सीधा बोल दिया है, इसलिए वही इन्फॉर्मेशन मैं आपको दे रहा हूँ। तो ओबीसी के लिए तीन सौ पचास रुपये और एससी एसटी के लिए यहाँ पर दो सौ पचास रुपये है राजस्थान के, ठीक है। एज लिमिट की बात करें तो एक एक दो हज़ार उन्नीस को आपके एज अट्ठारह से चालीस साल रह होने चाहिए। और बाकी एज रिलैक्सेशन की बात करें तो राजस्थान गवर्नमेंट के अकॉर्डिंग आपकी जो है यहाँ पर एज होने चाहिए, मीन्स आप राजस्थान की गवर्नमेंट के अकॉर्डिंग एस सी एस टी हैं या फिर आप ओबीसी हैं तो आपको उसके अकॉर्डिंग एज रिलैक्सेशन मिलेगा। आगे पोस्ट मैंने आपको बता ही दिया, Mahila Supervisor की पोस्ट है। पोस्ट जो है एक सौ अस्सी है, ये अच्छी बात है। सैलरी सैलरी आप देख रहे हैं कितनी ज़्यादा जा रही है, तैंतीस हज़ार आठ सौ रुपये से एक लाख छः हज़ार सात सौ रुपये तक सैलरी जा रही है। क्वालिफिकेशन जैसे कि इन्होंने नोटिफिकेशन में दिया है कि इसकी जो क्वालिफिकेशन है वो सिर्फ ग्रेजुएशन ही रहनी चाहिए। और अब बात करते हैं कि मैंने जो है आपको पैम्पलेट पे भी दिख गया होगा थंबनेल पे कि यहाँ पर जो है मैंने सीधी भर्ती लिखा है। तो हाँ, यहाँ पर इन्होंने कोई इस तरीके से मेंशन नहीं किया है कि अभी रिटन टेस्ट होगा या इंटरव्यू होगा, तो इसकी डिटेल्स अभी बाद में आएगी। मैं जो है कोशिश करूँगा कि डिपार्टमेंट से पूछ सकूँ या फिर I T I R T I डाल सकूँ। तो यहाँ पर अभी कंफर्मेशन नहीं है कि रिटन एग्जाम होगा या इंटरव्यू होगा, अभी आपको इसके लिए वेट करना पड़ेगा। तो आगे बढ़ते हैं, आगे जो है हम बात करेंगे नोटिफिकेशन की।
ये इसका नोटिफिकेशन है। वैसे इसका लिंक मैंने आपको डिस्क्रिप्शन में दे दिया, आप वहां से जाकर भी डिटेल्स को पढ़ सकते हैं। और ये कुछ इसके कॉन्टैक्ट नंबर है, ये कॉन्टैक्ट नंबर पे आप ज़रूर कॉल कीजिए और इनसे कंफर्मेशन थोड़ा-थोड़ा ले लीजिए। मैं आपको सजेस्ट करूंगा कि आप इसका फॉर्म खुद फिल करने का ट्राई ना करें, अगर आप एक्सपर्ट हैं तो कर लें, अदरवाइज ना ट्राई करें, क्योंकि इसका फॉर्म फिल होने में थोड़ी दिक्कत आएगी, क्योंकि क्योस के माध्यम से जो है पहले स्टार्टिंग को आपको S S O I D create करने पड़ेगी और उसके बाद जो है आपको पेमेंट करने पड़ेगी, फिर जाके जो है आपको फॉर्म को फिल करना पड़ेगा। तो ये इसकी इन्फॉर्मेशन है, ये आप अच्छे से पढ़ लीजिए। यहाँ पर जो है आवेदन प्रक्रिया लिखी हुई है, ये आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी बनती है कि आपको पढ़ना है। मैं आपको बताया था इस पर जाना है आपको, वैसे इसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। यहाँ पर जाकर आपको अपना जो है एक आईडी क्रिएट करने पड़ेगी। आईडी क्रिएट करने के बाद वहाँ पर आपको आधार कार्ड की ज़रूरत पड़ेगी। आधार कार्ड या फिर फे-, फेसबुक या फिर आप गूगल प्लस, वहाँ से लॉगिन करके आप जो है इसका क्योस्क पर रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं। और क्योस्क पर रजिस्ट्रेशन के लिए आपको जो है फ़ी पेमेंट करने पड़ेगी। मैं अभी आपको पोर्टल दिखाऊंगा किस तरीके का होता है। तो ये फ़ी जो है आपको पे करने पड़ेगी, प्लस आपको दस रुपये जो है एक्स्ट्रा और पे करने पड़ेंगे। तो ये आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी, रिस्पॉन्सिबिलिटी बनती है कि आपको जो है इन्फॉर्मेशन देखनी है, और एक बार कोशिश हो तो आप इस पर कांटेक्ट करके भी पूछ लेना। मेरी तरफ से तो यही सजेशन है कि आप साइबर कैफ़े जाइए और फॉर्म को वहाँ से फिल करवाइए, क्योंकि वो एक्सपर्ट होते हैं, आपका फॉर्म वो इजीली फिल कर देंगे। आगे और इन्फॉर्मेशन है, ये आप अच्छे से पढ़ लेना। उसके बाद जो है परिस्क-, परीक्षा शुल्क मैंने आपको बता दिया कि कितना कितना है, आप फिर भी एक बार नोटिफिकेशन में देख लेना, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा अप्लाई करने का, नोटिफिकेशन का, और आपको सारे नोटिफिकेशन के लिंक जो भी होगा इन्फॉर्मेशन वो आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। और यहाँ पर जो है ये आप देख सकते हैं, ये जो है आप अच्छे से पढ़ लेना ये क्राइटेरिया नोटिफिकेशन में जाके। और आगे बढ़ते हैं, ये थोड़ा अनुसूचित जनजाति के लिए दे रखा है, अनुसूचित क्षेत्र के लिए दे रखा है, तो ये आप देख लेना। और बाकी ये आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी, रिस्पॉन्सिबिलिटी बनती है कि इसको अच्छे से पढ़ना, और कोई भी इशू हो तो आप कमेंट बॉक्स से मेंशन करना। मैं कोशिश करूंगा कि आपकी जो है प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकूं, कोई इशू आए तो उसे रिजॉल्व कर सकूं और जो है आपको उसके बारे में बता सकूं। तो यहाँ पर कंप्लीट इन्फॉर्मेशन दे रखी है, ये आप अच्छे से एक बार पढ़ लेना। ये सैलरी वाला पार्ट जो मैंने आपको बताया था स्टार्टिंग में, और मैंने थंबनेल पे भी लिखा हुआ है। और यहाँ पर जो है आपके डॉक्यूमेंट्स भी अटैच होंगे, पहले ही बता दूँ तो इसलिए मैंने बोला था कि आप जो है जाइए और जो है अपना फॉर्म किसी साइबर कैफ़े से फिल करवाइए। ये इसका, ये इसका क्राइटेरिया दे रखा है कि क्या क्या एजुकेशन क्वालिफिकेशन क्राइटेरिया है, तो ये आप पढ़ लेना। और नीचे जो है अन्य योग्यताएं भी दे रखी है, तो ये सारी आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी बनती है कि आप जो है इसे अच्छे से पढ़ें।
और यहाँ पर यह भी दे रखा है कि भारत का निवासी होना चाहिए। अब ये मत समझ लेना समझ लेना कि भारत का निवासी मीन्स ऑल इंडिया अप्लाई कर सकते हैं, तो ऑल इंडिया अप्लाई नहीं कर सकते। देखो दोस्तों, मैंने जो है डिपार्टमेंट से कंसल्ट किया, उन्होंने मुझे जैसा बताया मैंने आपको वो इन्फॉर्मेशन दे दी है। मैं नहीं चाहता कि कोई कैंडिडेट्स यहाँ पर फॉर्म फिल करे और उसका जो है फॉर्म रिजेक्ट हो जाए बाद में और उसकी फ़ी पेमेंट बेकार हो जाए। तो अब मैं आपको दिखाता हूँ कि किस तरीके से आपको रजिस्ट्रेशन करना है और फॉर्म का पोर्टल किस तरीके से ओपन होगा। तो मैंने एक लिंक दिया है डिस्क्रिप्शन में, जैसे आप उस लिंक पे क्लिक करेंगे तो ऐसा पेज ओपन होगा। आपको जो है रजिस्ट्रेशन आईडी यानी एसएसओ आईडी क्रिएट करने पड़ेगी। अगर आप ऑलरेडी रजिस्टर्ड हैं तो अच्छी बात है, आपको रजिस्टर पर क्लिक करना पड़ेगा। सबसे पहले रजिस्टर पर क्लिक करेंगे तो आपको न्यू रजिस्ट्रेशन के लिए बोलेगा। इस तरीके से पेज ओपन होगा। अब ये आपको देखना है कि आप किससे रजिस्ट्रेशन करना चाहते हैं, ठीक है, ये आप देख लेना। जैसे कि मैंने जो है डिटेल्स फिल करके रजिस्ट्रेशन कर दिया तो मेरे को जो है यहाँ पर इस तरीके का बोल रहा है कि registration successful, your password for SSO ID online and offline Gyan is send for your registration mobile, send to your registered mobile number और ईमेल आईडी। तो इन्होंने मेरे को मेल आईडी पर मेरे पासवर्ड भेज दिया था। सो मैंने जो है पासवर्ड से फिर लॉगिन किया। लॉगिन के बाद मेरे सामने ऐसा पोर्टल ओपन हुआ। यहाँ पर आपको आधार कार्ड से वेरीफाई करने के लिए बोलेगा, यहाँ पर आपको स्टेट डालने के लिए बोलेगा, फिर एड्रेस, तो सारी इन्फॉर्मेशन आप प्रॉपरली फिल करना। फिल करने के बाद जैसे ही आप अपडेट करेंगे तो आपके सामने ऐसा पेज ओपन होगा, ये वाला। ये वाले के क्लिक करने के बाद आपको जो है इनमें से एक पार्ट पर क्लिक करना है, क्योंकि इन पे क्लिक करेंगे तो आपको जो है पेमेंट के लिए पूछेगा एक कियोस्क, और फिर जो है आपका ऐसा एक पेज ओपन हो जाएगा। तो ऐसा पेज ओपन होने के बाद आपको जो है यहाँ पर ये सबमिट करना पड़ेगा। आपको एक रजिस्ट्रेशन आईडी और पासवर्ड मिल गया। फिर उसके बाद मैंने एक और लिंक दिया अप्लाई करने का। तो अप्लाई करने के लिए आपको ऐसे लिंक पे क्लिक करके ऑनलाइन यहाँ पे अप्लाई ऑनलाइन पे क्लिक करना है। इस पे क्लिक करते ही आपका ऐसा पेज ओपन होगा। फिर जो है आपको यहाँ पर आना है प्रॉपरली अप्लाई ऑनलाइन। उससे पहले बता दूँ, ये जो है आप यहाँ पर instruction to upload photo and sign, यहाँ पर जो है ये अच्छे से पढ़ लेना। इस पर क्लिक करके डाउनलोड हो जाएगा। और फुल एडवर्टाइजमेंट के लिए आप यहाँ से भी क्लिक कर सकते हो। मैंने लिंक भी डिस्क्रिप्शन में दे रखा है, इस पर क्लिक करके आप जो है इस फॉर्म को फिल कर सकते हैं। सो, मैंने फ़ी पेमेंट नहीं करी थी इसलिए मुझे जो यहाँ पर आगे का ऑप्शन नहीं देगा। सो, आप फ़ी पेमेंट कर देना पहले, जो उन्होंने बीस तीस रुपये क्योस की बोल रखी है, उसके बाद ही आपको अप्लाई ऑनलाइन का मौका मिलेगा। सो, 180 भर्तियाँ हैं, अगर आप एलिजिबल है तो फॉर्म जरूर फिल करें। तो धन्यवाद इस वीडियो को देखने के लिए, और कोई इश्यू हो तो कमेंट बॉक्स में मेंशन कर देना और प्लीज़ वीडियो को शेयर कर देना।